नमस्कार, GK GS Manthan चैनल में आपका स्वागत है। मैं पप्पू सर। आज इस वीडियो में बिहार दरोगा मेंस जो 25 फरवरी को आयोजित होगा और bihar niyojit shikshak sakshamta pariksha जो 26 फरवरी को आयोजित होगा, इन दोनों के लिए Current affairs यानी समसामयिक विषयों का वीडियो प्रसारित किया जा रहा है। प्रश्न संख्या एक है, 26 दिसंबर 2023 को नौसेना में शामिल किए गए आईएनएस इम्फाल के बारे में निम्न में कौन सा कथन सही नहीं है? ए, यह एक नवीनतम स्टील्थ निर्देशित मिसाइल विध्वंसक पोत है। बी, यह नाभिकीय, जैविक एवं रासायनिक युद्ध में भी वार करने में सक्षम है। सी, यह प्रोजेक्ट 15 बेब्रो विशाखापत्तनम क्लास के निर्देशित विध्वंसकों में तीसरा युद्धपोत है। डी, इसका निर्माण हिंदुस्तान शिपयार्ड लिमिटेड विशाखापत्तनम में किया गया है। तो इसका सही उत्तर है डी, इसका निर्माण हिंदुस्तान शिपयार्ड लिमिटेड में किया गया है, ये गलत है। बाकी ए, बी और सी तीनों विकल्प सही है। प्रश्न संख्या दो है, भारत जोड़ो न्याय यात्रा के बारे में निम्नलिखित में कौन सा कथन असत्य है? ए, भारत जोड़ो न्याय यात्रा कांग्रेसी नेता राहुल गांधी के नेतृत्व में प्रारंभ हुई। बी, यह 14 जनवरी 2024 को खोंगजोम जनपद थौबल मणिपुर से आरंभ होकर 20 मार्च 2024 को मुंबई में समाप्त होगी। सी, संपूर्ण यात्रा पैदल ही संपन्न होगी। डी, 15 राज्यों से होकर गुजरने वाली यात्रा 6713 किलोमीटर की दूरी तय करती हुई 110 जिलों तथा 100 लोकसभा क्षेत्रों से होकर गुजरेगी। तो इसका सही उत्तर है सी, संपूर्ण यात्रा पैदल ही संपन्न होगी, ये गलत है। बाकी ए, बी और डी विकल्प सही है। प्रश्न संख्या तीन है, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन ने 1 जनवरी 24 को अपने पहले एक्सरे पोलरीमीटर उपग्रह को प्रक्षेपित कर पृथ्वी की 650 किलोमीटर की ऊंचाई वाली कक्षा में स्थापित किया। यह उपग्रह निम्नलिखित में से कौन सा कार्य करेगा? ए, एक्सरे स्रोत के रहस्यों का पता लगाएगा। बी, ब्लैक होल की रहस्यमयी दुनिया का अध्ययन करने में मदद करेगा। तीन, पृथ्वी की सतह के नीचे मीठे पानी के स्रोतों तथा खनिज संपदा का पता लगाएगा। उपर्युक्त में से कौन सा कथन सही है कूट में? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ए, केवल एक एवं दो।
प्रश्न संख्या चार है, एक्सपोसैट के बारे में निम्नलिखित कौन सा कथन सही नहीं है? ए एक्सपोसैट आदित्य एल वन की तरह अंतरिक्ष में स्थापित एक वेधशाला है। बी इस प्रकार की वेधशाला को अंतरिक्ष में सफलतापूर्वक स्थापित करने वाला भारत विश्व का चौथा देश है। सी एक्सपोसैट के साथ दो पेलोड हैं, एक पॉलिक्स तथा दो एक्सपेक्ट। डी एक्सपोसैट के प्रक्षेपण के साथ दस अन्य उपग्रह भी अंतरिक्ष में छोड़े गए हैं। इसका सही उत्तर है बी इस प्रकार की वेधशाला को अंतरिक्ष में सफलतापूर्वक स्थापित करने वाला भारत विश्व का चौथा देश है। <clears throat> प्रश्न संख्या पाँच है, निम्नलिखित में से किसे मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया है? एक चिराग चंद्रशेखर शेट्टी बैडमिंटन, दो रंकी रेड्डी सालवाई साई राज बैडमिंटन, तीन शीतल देवी पैरा तीरंदाजी, <clears throat> चार सुनील कुमार कुश्ती। उपर्युक्त में से कितने विकल्प सही हैं? तो इसका सही उत्तर है बी केवल दो। प्रश्न संख्या छह है, खेलों और खेलों में आजीवन उपलब्धि के लिए ध्यानचंद पुरस्कार 2023 से निम्नलिखित में से किसे सम्मानित नहीं किया गया? A Bhaskaran E kabaddi, B Manjusha Kanwar badminton, C Vineet Kumar Sharma hockey, D Kavitha Selvaraj kabaddi. इसका सही उत्तर है ए भास्करन ई कबड्डी। ये गलत है। 2023 का आजीवन खेल रत्न पुरस्कार मंजूषा कंवर, विनीता कुमार शर्, कुमार शर्मा और कविता सेल्वराज को दिया गया है। प्रश्न संख्या सेवन है, वर्ष 2023 के लिए घोषित अर्जुन पुरस्कारों के लिए निम्नलिखित में कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? ए मोहम्मद हुसामुद्दीन मुक्केबाजी, बी पुखराम बम Sushila Chanu hockey, C Ayhika Mukherjee lawn tennis, D Illuri Ajay Kumar Reddy blind cricket. इसका सही उत्तर है सी अहिका मुखर्जी लॉन टेनिस। ये गलत विकल्प है, ए बी और डी विकल्प सही है। प्रश्न संख्या आठ है, द्रोणाचार्य पुरस्कार नियमित श्रेणी 2023 से निम्न में से किसे सम्मानित किया गया है? ए आर बी रमेश शतरंज, दो महावीर प्रसाद सैनी पैरा एथलेटिक्स, तीन शिवेंद्र सिंह हॉकी, चार गणेश प्रभाकर देवस्कर मलखम्ब। सही कूट का चयन कीजिए। इसका सही उत्तर है डी एक दो तीन एवं चार। सभी विकल्प जो है वो द्रोणाचार्य पुरस्कार तेईस से जो है सही है और द्रोणाचार्य पुरस्कार खेल प्रशिक्षक को दिया जाने वाला देश का सर्वोच्च पुरस्कार है। प्रश्न संख्या नौ है, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ट्रॉफी 2023 किसे प्रदान की गई? ए लखनऊ विश्वविद्यालय लखनऊ, बी गुरु नानक देव विश्वविद्यालय अमृतसर, सी कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय कुरुक्षेत्र, डी राजस्थान विश्वविद्यालय जयपुर। इसका सही उत्तर है बी गुरु नानक देव विश्वविद्यालय अमृतसर को मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ट्रॉफी 2023 प्रदान किया गया।
प्रश्न संख्या दस है, केंद्र सरकार ने शुष्क क्षेत्रों में जल संकट से निपटने के लिए प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत निर्मित आवास के निकट वर्षा जल संचयन प्रणाली टांका को अपनाया है। यह देश के किस भाग में वर्षों से प्रचलित है? ए बुंदेलखंड, उत्तर प्रदेश एवं मध्य प्रदेश, B Leh Ladakh, C Vidarbha Maharashtra, D पश्चिमी राजस्थान। इसका सही उत्तर है डी पश्चिमी राजस्थान में वर्षा जल संचयन की प्रणाली टंका बहुत सालों से प्रचलन में रहा है। प्रश्न संख्या इलेवन है, एट्टी वन में गोल्डन ग्लोब अवार्ड में सर्वश्रेष्ठ ड्रामा फ़िल्म का पुरस्कार निम्न में से किस फ़िल्म ने जीता? A Oppenheimer, B Anatomy of the of a Fall, C Killers of the Flower Moon, D Past Lives. इसका सही उत्तर है ए ओपेनहाइमर जो है उनको सर्वश्रेष्ठ ड्रामा फ़िल्म का पुरस्कार इक्यासीवें गोल्डन ग्लोब में प्रदान किया गया है। प्रश्न संख्या ट्वेल्व है, एट्टी वन में गोल्डन ग्लोब अवार्ड्स कॉमेडी या म्यूजिकल वर्ग में सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार निम्नलिखित में से किस फ़िल्म ने जीता? A Air, B Poor Things, C the Holdovers, D Barney. इसका सही उत्तर है बी पुअर थिंग्स। प्रश्न संख्या तेरह है, इक्यासीवें गोल्डन ग्लोब अवार्ड सर्वोत्तम पुरस्कारों के संदर्भ में निम्न में कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? ए सर्वश्रेष्ठ अभिनेता drama film Cillian Murphy Oppenheimer में कार्य के लिए, बी सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री drama film Lily Gladstone Killers of the Flower Moon में अभिनय के लिए, सी सर्वश्रेष्ठ अभिनेता कॉमेडी या musical Paul Giamatti the Holdovers में कार्य के लिए, चार सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री कॉमेडी या musical Fantasia Barrino the Killer में वर्क करने के लिए। इसका सही उत्तर है डी। प्रश्न संख्या चौदह है, इक्यासीवें गोल्डन ग्लोब अवार्ड में सर्वश्रेष्ठ निर्देशक का पुरस्कार किसने जीता? A Bradley Cooper Maestro, B Greta Gerwig Barney, C Christopher Nolan Oppenheimer, D Celine Song fast life Past Lives. इसका सही उत्तर है सी क्रिस्टोफर नोलान ओपेनहाइमर। सर्वश्रेष्ठ निर्देशक का पुरस्कार मिला है क्रिस्टोफर नोलान को ओपेनहाइमर में निर्देशन के लिए। प्रश्न संख्या पंद्रह है, उग्रम क्या है? ए एक assault rifle, B coast guard की एक टोही नाव, सी हवा से हवा में मार करने वाली मिसाइल, डी एक छोटा छोटा सा युद्ध टैंक। इसका सही उत्तर है ए एक असॉल्ट राइफल का नाम उग्रम है। प्रश्न संख्या सिक्सटीन है, प्रधानमंत्री अति सिक्सटीन है, गैब्रियल एट्टल को फ्रांस का नया प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया है, उनके बारे में कौन सा कथन सत्य है? एक, वे फ्रांस के सबसे कम आयु के प्रधानमंत्री हैं। दो, वे खुले तौर पर समलैंगिक हैं। उपर्युक्त में से कौन सा कथन सही है? कूट में सही उत्तर का चयन करना है। इसका सही उत्तर है सी, एक एवं दोनों, दोनों सही है। गैब्रियल एट्टल जो फ्रांस के नए प्रधानमंत्री हैं।
प्रश्न संख्या सेवनटीन है, मानसनामा समाचारों की सुर्खियों में रही है, इसके बारे में कौन सा कथन सही नहीं है, गलत चुनना है। ए, यह एक लघु फिल्म है। बी, यह तमिल भाषा की फिल्म है लेकिन इसे मलयालम, हिंदी और कन्नड़ भाषा में डब किया है। सी, इसे सारे विश्व में 513 पुरस्कार मिले हैं जिससे इसे गिनीज विश्व रिकॉर्ड में शामिल कर लिया गया है। डी, इसने विदेशी भाषा की लघु फिल्म वर्ग में गोल्डन ग्लोब पुरस्कार जीता है। इसका सही उत्तर है डी, इस, इसने विदेशी भाषा की लघु फिल्म श्रेणी में गोल्डन ग्लोब पुरस्कार जीता है, ये गलत है। बाकी ए, बी और सी विकल्प मानसनामा के बारे में सही है। प्रश्न संख्या 18 है, गुजरात के गांधीनगर में 10 से 12 जनवरी 2024 को आयोजित दसवें वाइब्रेंट गुजरात वैश्विक शिखर सम्मेलन 2024 में निम्न में से किस राष्ट्राध्यक्ष या शासनाध्यक्ष ने भाग नहीं लिया? ए संयुक्त अरब अमीरात के राष्ट्रपति Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan, B Timor Leste के राष्ट्रपति जोस रामोस होर्ता, सी मोजाम्बिक के राष्ट्रपति फिलिप न्यूसी, डी दक्षिण अफ्रीका के राष्ट्रपति साइरिल रामाफोसा। इसका सही उत्तर है डी, दक्षिण अफ्रीका के राष्ट्रपति साइरिल रामाफोसा जो है वो इस सम्मेलन में भाग नहीं लिए थे। प्रश्न संख्या 19 है, निम्न में से किस शहर ने देश के सर्वाधिक स्वच्छ शहर 2023 का खिताब सातवीं बार जीता? A Indore, B Surat, C Chandigarh, D Bengaluru. इसका सही उत्तर है ए इंदौर ने लग सातवीं बार जो है स्वच्छ शहर का खिताब जीता है। प्रश्न संख्या 20 है, हेनले पा, हेनले पासपोर्ट पासपोर्ट इंडेक्स 2024 में भारत का रैंक क्या है? ए अस्सीवा, बी सतासीवा, सी तिरानवेवा, डी पंचानवेवा। तो इसका सही उत्तर है ए एट्टी। भारत जो है 2024 में हेनले पासपोर्ट इंडेक्स में 80 नंबर पर है। प्रश्न संख्या 21 है, निम्न में से किस राज्य ने वार्षिक स्वच्छता सर्वेक्षण 2023 में पहला पुरस्कार जीता है? A Kerala, B Karnataka, C Maharashtra, D Tamil Nadu. तो इसका सही उत्तर है सी महाराष्ट्र राज्य ने जो है 2023 में पहला पुरस्कार जीता है वार्षिक स्वच्छता सर्वेक्षण में। प्रश्न संख्या 22 है, स्वच्छता सर्वेक्षण 2023 में एक लाख से कम जनसंख्या वाले 3970 शहरों में से पहला पुरस्कार किस शहर ने जीता? A Saswad Maharashtra, B Patan Chhattisgarh, C Lonavala Maharashtra, D Datia Madhya Pradesh. तो इसका सही उत्तर है ए सासवड महाराष्ट्र ने जो है वो एक लाख से कम जनसंख्या वाले शहरों में सर्वश्रेष्ठ स्वच्छ पुरस्कार जीता है। प्रश्न संख्या 23 है, अटल बिहारी वाजपेयी सेवरी हवा सेवा अटल सेतु के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ये इक्कीस दशमलव आठ किलोमीटर लंबाई वाला यह भारत का सबसे लंबा समुद्री सेतु है। दो, इसे मुंबई ट्रांस हार्बर लिंक के नाम से भी जाना जाता है। तीन, इस सेतु के निर्माण में ग्यारह हज़ार छः सौ मीट्रिक टन स्टील का ढांचा लगा है, जो चार हावड़ा सेतु के बराबर है। उपर्युक्त में से कितने कथन सही हैं? इसका सही उत्तर हो जाएगा सी, यानी कि सभी तीनों कथन जो है इनसे संबंधित है। प्रश्न संख्या 24 है, गुटनिरपेक्ष आंदोलन यानी एनएएम नॉन अलायंस मूवमेंट का उन्नीसवां शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? A Kampala Uganda, B Cairo मिस्र, C Jakarta Indonesia, D Belgrade Serbia. इसका सही उत्तर है ए कंपाला युगांडा में जो है वो एनएएम का उन्नीसवां शिखर सम्मेलन आयोजित किया गया। प्रश्न संख्या 25 है, समाजवादी नेता और बिहार के भूतपूर्व मुख्यमंत्री जननायक कर्पूरी ठाकुर को भारत रत्न से किस वर्ष सम्मानित किया गया? ए उन्नीस सौ छियानवे, बी उन्नीस सौ निन्यानवे, सी दो हज़ार एक, डी दो हज़ार चौबीस। इसका सही उत्तर है डी दो हज़ार चौबीस ईस्वी में कर्पूरी ठाकुर को भारत रत्न प्रदान किया गया है। और चौबीस में कर्पूरी ठाकुर के अलावे जो है लाल कृष्ण आडवाणी को भारत रत्न, पीवी नरसिंह राव को भारत रत्न, जो है चौधरी चरण सिंह को भारत रत्न और डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन को भारत रत्न दिया गया। प्रश्न संख्या 26 है, परियोजना भीष्म के बारे में निम्नलिखित में कौन सा कथन सही नहीं है? A Bhishma Bharat health initiative for Sahyog Hit and Maitri का संक्षिप्तीकरण है। बी यह विदेश से आयातित अत्यधिक अत्याधुनिक आपातकालीन चिकित्सा अनुक्रिया प्रणाली है। सी आरोग्य मैत्री आपदा प्रबंधन क्यूब भीष्म को अयोध्या में रामलला प्राण प्रतिष्ठा समारोह में लगाया गया था। डी क्यूब में आपातकालीन दशाओं में 200 घायलों तक का उपचार किया जा सकता है। इसका सही उत्तर है बी, यह विदेश से आयातित अत्यधिक अत्याधुनिक आपातकालीन चिकित्सा अनुक्रिया प्रणाली है B H I S H M Bhishma. ये गलत है, बाकी एक सी और डी ये सही है। प्रश्न संख्या 27 है, देशों पर विचार कीजिए। एक संयुक्त राज्य अमेरिका, दो सोवियत संघ, तीन चीन, चार भारत, पाँच जापान। उपर्युक्त में से कितने देशों के स्पेसक्राफ्ट चंद्रमा की सतह पर उतर चुके हैं? कूट में सही उत्तर का चयन करना है, इसका सही उत्तर है डी, सभी पांचों देशों के एयरक्राफ्ट जो है वो चंद्रमा पर उतर चुके हैं। सोवियत अमेरिका का, सोवियत संघ का, चीन का, भारत का और जापान का।
28 है, शांति निशस्त्रीकरण और विकास हेतु इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार 2023 निम्न में से किसे प्रदान किया गया? ए, अर्जेंटीना में जन्मे क्लासिकल पियानो वादक डेनियल बारेनबोइम को, बी, फिलिस्तीन इजराइल पहल रूट्स के सह संस्थापक अली अबू अब्बाद को, सी, ए तथा बी दोनों को संयुक्त रूप से, डी, ना तो एक ना ही दो को। इसका सही उत्तर है सी, ए और बी दोनों को संयुक्त रूप से शांति निशस्त्रीकरण और विकास का इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार 2023 प्रदान किया गया है। 29 प्रश्न है, आपराधिक कानूनों में संसद के शीतकालीन सत्र में किए गए संशोधनों के संदर्भ में कौन सा युग्म सही सुमेलित है? एक, इंडियन पिनल कोड भारतीय न्याय संहिता 2023, दो, क्रिमिनल प्रोसीजर कोड भारतीय नागरिक संहिता 2023, तीन, इंडियन एविडेंस एक्ट भारतीय साक्ष्य संहिता 2023। सही कूट का चयन करना है, इसका सही उत्तर हो जाएगा डी, एक, दो और तीन, तीनों विकल्प जो है इसमें सही है। प्रश्न संख्या थर्टी है, मुख्य निर्वाचन आयुक्त एवं अन्य निर्वाचन आयुक्त नियुक्ति सेवा शर्त एवं कार्यकाल अधिनियम 2023 के संदर्भ में निम्न में कौन सा कथन गलत है? औसत चुनना है। एक, केंद्रीय विधि एवं न्याय मंत्री की अध्यक्षता वाली सर्च कमेटी पांच व्यक्तियों के नामों का पैनल चयन समिति को सुझाएगी। बी, मुख्य निर्वाचन आयुक्त तथा निर्वाचन आयुक्त की पुनर्नियुक्ति पर विचार किया जा सकता है। सी, मुख्य निर्वाचन आयुक्त एवं निर्वाचन आयुक्त का वेतन सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश के वेतन के बराबर है। डी, मुख्य निर्वाचन आयुक्त को उसके पद से उसी विधि से हटाया जा सकता है जिस प्रकार सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश को हटाया जाता है। इसका सही उत्तर है बी, मुख्य निर्वाचन आयुक्त तथा निर्वाचन आयुक्त की पुनर्नियुक्ति पर विचार किया जा सकता है, ये गलत है। बाकी ए, सी और डी सही है। प्रश्न संख्या 31 है, निम्नलिखित में से किस राज्य में केंद्रीय जनजाति विश्वविद्यालय स्थापित किए गए हैं? सेंट्रल शेड्यूल ट्राइब्स यूनिवर्सिटी। एक, मध्य प्रदेश, दो, आंध्र प्रदेश, तीन, तेलंगाना, चार, छत्तीसगढ़। इसका सही उत्तर हो जाएगा सी, तीन, सभी तीन। सभी तीन का मतलब हो गया मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना। प्रश्न संख्या 34 है, अखिल भारतीय न्यायिक सेवा ऑल इंडिया जुडिशियल सर्विस के सृजन हेतु सारे देश में न्यायाधीशों की नियुक्ति एक अखिल भारतीय प्रतियोगिता परीक्षा से कराए जाने का सुझाव किसके द्वारा दिया गया है? ये भारत की राष्ट्रपति महामहिम द्रौपदी मुर्मू, बी भारत के उपराष्ट्रपति महामहिम जगदीप धनखड़, सी, भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, डी, भारत के मुख्य न्यायाधीश न्यायमूर्ति डी वाई चंद्रचूड़। इसका सही उत्तर है भारत की राष्ट्रपति महामहिम द्रौपदी मुर्मू के द्वारा ऑल इंडिया जुडिशियल सर्विस के गठन के सुझाव दिया गया है। प्रश्न संख्या 33 है, भारत को जानो कार्यक्रम नौ इंडिया प्रोग्राम निम्न में से किसकी पहल है? ए शिक्षा मंत्रालय, बी पर्यटन एवं संस्कृति मंत्रालय, सी विदेशी मामलों का मंत्रालय, डी उपर्युक्त में से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है सी विदेशी मामलों के मंत्रालय का ये पहल है भारत को जानो कार्यक्रम। 34 है P R A Y A S Prayas परियोजना निम्नलिखित में से किस निकाय की पहल है? ए अखिल भारतीय तकनीकी शिक्षा परिषद, बी विश्वविद्यालय अनुदान आयोग, सी प्रवासिता हेतु अंतर्राष्ट्रीय संगठन, डी राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद यानी एन सी आर टी। तो इसका सही उत्तर है सी प्रवासिता हेतु अंतर्राष्ट्रीय संगठन आई ओ एम का यह पहल है प्रयास। प्रश्न संख्या 35 है, शिक्षा मंत्रालय द्वारा प्रारंभ किया गया प्रेरणा कार्यक्रम निम्न में से किस वर्ग के विद्यार्थियों के लिए है? ए कक्षा 9 से 10, बी कक्षा 9 से 12, सी कक्षा 11 से 12, डी स्नातक स्तरीय शिक्षा। तो इसका सही उत्तर है सी कक्षा 11 और 12 के लिए ये कार्यक्रम है प्रेरणा कार्यक्रम। प्रश्न संख्या 36 है, हालिया दिनों में गुजरात के विश्व प्रसिद्ध गरबा नृत्य को गुजरात होगा गुजरात के विश्व प्रसिद्ध गरबा नृत्य को यूनेस्को के अदृश्य सांस्कृतिक विरासत सूची में शामिल किया गया है। अदृश्य सांस्कृतिक विरासत में निम्न में से क्या शामिल है? एक मौखिक परंपराएं, दो प्रदर्शनीय कलाएं, सी अनुष्ठान और उत्सव कार्यक्रम, चार पारंपरिक दस्तकारी, पांच प्रकृति एवं ब्रह्मांड से संबंधित ज्ञान तथा पद्धतियां। उपर्युक्त में से कौन से कथन सही हैं? इसका सही उत्तर हो जाएगा डी, सभी पांचों कथन जो है वो सत्य है। प्रश्न संख्या 37 है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, वैश्विक ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन में मीथेन की हिस्सेदारी लगभग 19 प्रतिशत है। दो, मानव जनित मीथेन उत्सर्जन में धान की खेती 8 प्रतिशत, पशुधन 32 प्रतिशत तथा फसलों के अपशिष्टों 18 प्रतिशत का बड़ा योगदान है। तीन, मीथेन उत्सर्जन को कम करने के लिए विश्व बैंक द्वारा एक बड़ी पहल प्रारंभ की गई है। उपर्युक्त में से कितने कथन सही हैं? इसका सही उत्तर हो जाएगा सी, सभी तीनों कथन जो हैं इस संबंध में सही हैं। प्रश्न संख्या 38 है, बन्नी ग्रासलैंड के बारे में निम्न में कौन सा कथन असत्य है, गलत ढूंढना। एक, बन्नी ग्रासलैंड विश्व का सबसे बड़ा ग्रासलैंड है। बी, बन्नी ग्रासलैंड गुजरात के कच्छ जनपद में द्विपारिस्थितिकी तंत्रों, नम भूमि तथा ग्रासलैंड वाला अनूठा क्षेत्र है। सी, केंद्र सरकार ने बन्नी ग्रासलैंड में दूसरे चीता संरक्षण पालन केंद्र की स्थापना को मंजूरी प्रदान की है। डी, बन्नी प्रजाति की भैंस यहाँ पाई जाती है। इसका सही उत्तर है ए, बन्नी ग्रासलैंड विश्व का सबसे बड़ा ग्रासलैंड है, ये गलत है। बाकी बी, सी और डी बन्नी ग्रासलैंड के बारे में सही है।
प्रश्न संख्या थर्टी नाइन है, निम्नलिखित में किस देश के साथ वेनेजुएला का सीमा वेनेजुएला का सीमा विवाद समाचार की सुर्खियों में रहा? A Colombia, B Brazil, C Guyana, D किसी के साथ नहीं। तो इसका सही उत्तर है सी गोयाना के साथ अभी वेनेजुएला का सीमा विवाद उत्पन्न हुआ है। और इस वीडियो का अंतिम प्रश्न है, भारत के सब में संविधान दिवस प्रतिवर्ष 26 जनवरी को मनाया जाता है। भारतीय संविधान में अनेक प्रावधान विश्व के अलग अलग संविधानों से लिए गए हैं। इस संदर्भ में कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? ये मंत्रिमंडल प्रणाली कनाडा का संविधान, बी न्यायिक पुनरावलोकन संयुक्त राज्य अमेरिका का संविधान, सी मौलिक कर्तव्य सोवियत संघ का संविधान, डी राष्ट्रपति का चुनाव प्रणाली आयरलैंड का संविधान। इसका सही उत्तर है ए मंत्रिमंडलीय प्रणाली कनाडन का संविधान से है, ये गलत है। मंत्रिमंडलीय प्रणाली ब्रिटेन यानी इंग्लैंड के संविधान से ली गई है। बाकी बी, सी और डी तीनों विकल्प सही है। इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।